लॉइन ओर्डर को या पंजाब के अमन शान्ती भाईचारे को तोड़ने की कुछ गैर समाजिकता थी जो दोड़े कोशिश कर रहे थे 35 दिन हो गए आज अमर्दपाल सिंग भी गिर्फतार हो गए लेकिन पंजाब ने लोगों ने जो साथ दिया उसके लिए मैं बहुत आपारी हूँ नमस्कार जी मैं भगवन्त मान पंजाब में पिछले कुछ महिनों से लॉइन ओर्डर को जा पंजाब के अमन शानती भाईचारे को तोड़ने की कुछ गैर समाजिकता त्व जो दोड़े कोशिश कर रहे थे जैसे ही हमें उनकी गतिविदियों की सूच न मिली हमने एक्शन लिया अठारा मार्च को कुछ लोग पकड़े गए और कुछ लोग उस दिन नहीं पकड़े गए चाते तो उस दिन भी पकड़ सकते थे लेकिन हम नहीं चाते थे कि उसमें कोई खोन खराबा हो को गोली चले इससे पहले अजनाला में थाना के सामने पुलिस थाना के सामने जो पालकी साहब जिसमें श्री गुरू गुरन साहब जी की सवारी रहती है उसको कुछ लोग लेकर आगे थे उसको ढाल बनाकर वो थाने के अंदर चले गए थे उस दिन भी मैंने जो हमारे डी जी पी हैं पुलिस के उनको यही नरदेश दिये थे कि कुछ भी हो जाए लेकिन गुरू गुरन साहब जी की मर्यादा को उनके सम्मान में कोई आच नहीं आनी चाहिए ना कोई हमने वाटर कैनन जूज किया ना ही कोई कंकर पत्थर चला उस दिन हाँ हमारे कुछ पुलिस जवान जखमी जरूर हुए लेकिन गुरू गुरू गुरन साहब जी की जो इज़त सम्मान लोगों के मन में है उसके लिए हम कुछ भी करने को त्यार है तो उन पुलिस वालों की भी तारीफ हुई पुलिद दुनिया में कि उन्होंने बहुत ही संजम से उस स्थिति को कंट्रोल किया आज अमर्तपाल सिंग 35 दिन हो गया आज अमर्तपाल सिंग भी गरिफतार हो गया और जो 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 लोग जो देश की अमन शानती जा फिर कनून को तोड़ने की कोशिश करेंगे उन पर कानून के मतावकारवाई होगी हम किसी बेकसूर को तंग नहीं करें हम कोई बैटेंटा पॉलिटेक्स नहीं करते है तो मैं साड़े तीन करोड पंजाबियों का इस बात के लिए धन्यवाद करता हूँ कि इन 35 दिनों में उन्होंने अमन शानती आपसी भाईचारे को बना के रखा शोशल बॉन्डिंग जो है पंजाब की उसमें कोई तरीड नहीं आने दी और नहीं आने दी जाएगी इससे पहले ही बहुत कोशे हुई कि पंजाब की अमन शानती को भंग किया जाए भाईचार अकसान को तोड़ा जाए लेकिन कामया भी नहीं मिली क्योंकि देश को अजाद कराने में भी 90% कुर्बानिया पंजाबियों की हैं और देश की अजादी को कैम रखने में भी हमारे जवान सरादों पर सीन आतान के खड़े हैं कुछ दिन पहले चार हमारे योदे, चार जवान हमारे पंजाब के, वो सराद की राखे करते हुए जम्मो कश्मीर में, उन्होंने शाहिदी का जाम पिया है। तो पंजाब ने लीड किया है, हरक शेतर में देश को लीड किया है। चाहे वो अजादी का संगर्श हो, चाहे वो आनाज में आतम निरवर्ता लाने के लिए हरा इंकलाब हो, और चाहे वो अमन शांती कैम रखने के लिए। तो मैं एक वर फिर होम मिनिस्टर होते हुए और मुख्यमंद्री होते हुए, आमादी पार्टी को आपने तरम प्यार दिया, जम्यदारी दी, और आमादी पार्टी ने, हमारे सुप्रीम अर्विन केजरिवाल जी ने, मुझ पर बरुसा किया बतार मुख्यमंद्री, और म मैं 3.5 करोड पंजाबियों को जगीन दिलाता हूं कि आपके जानमाल की सुरक्षा और पंजाब में लो और नौडर किस्थिति को काइम रखना हमारा फर्ज है और यह फर्ज हम निभाते रहेंगे। मैं पूरी रात नहीं सोया कल रात मेरे पास इंफर्मेशन आ गई थी तो मैं हर 15 मिंट बाद हर आदे गांटे बाद मैं पूछता रहता था कि क्या हुआ मैं नहीं चाहता था कोई भी खुन खराबा हो जा कोई ऐसी स्थिति बन जाए जिसमें लो और जो है वो थाक पे लग ज साड़े तीन कोड़ पंजाबियों की सुक चैन की नींद के लिए हमें अपनी नींद जो है वो कुछ देर के लिए जब कुछ रातों के लिए गवानी भी पड़े तो होगी यह महंगी नहीं है क्योंकि बता और मुख्यमंत्री मेरा फर्ज बनता है कि मैं अपने साड़े त अर्मों के अलग-अलग बिरादरियों के लग-अलग समाज के उनको कठा भी रखो और उनके बच्चों को एक बेहतर भविश्य दूँ उनके हाथ में पंजाब के नौजवान लड़के-लड़कियों के हाथ में मैं उच्छ शिक्षा की डिग्रियां उनके हाथों में लैप गैर समाजिक चीजें कुछ लोग हैं जिन्होंने पिछले दिनों पंजाब के युगाओं को भड़काने की कोशिश की कि शहएद वो दुबारा से बंदू के उठा लेंगे लेकिन पंजाब ने लोगों ने जो साथ दिया उसके लिए मैं बहुत आभारी हूं कि उन्होंने पंजाब नंबर बन सूबा बन गया देश का तो हमारे देश को दुनिया का नंबर बन देश बनने से कोई नहीं रुक सकता बहुत बहुत धन्यवाद जैन